प्रेटमेंट के देरो फ्युचर्स में से एक फ्युचर है टेली इंटिगरेशन का मतलब आप फ्रेटमेंट में किये गए सारे आइकौंटिंग वाचर्स को टेली में लेके जा सकते हों और वो भी कुछ ही मिनुट्स में हिना मज़ी तर बात जी नहीं अगर आप सोच रहे हैं कि ये तो बड़ा ही मिश्किल काम होगा तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं बाकि सारे फ्युचर्स की तरह ये भी बड़ा ही आसान है तो इंतिजार कि इस बात का हो जाए तैयर मेरे साथ ये जानने के लिए कि आखिर ये सब होगा किसे तो फ्रेटमेंट के सारे अकाउंटिंग वर्चर्स को टैली में एक्सपोर्ट करने के लिए सबसे पहले हमें फ्रेटमेंट में बने सारे लेजर्स, लेजर ग्रूप्स और वर्चर टाइप्स को एक्सपोर्ट करना होगा जिसके लिए आपको company में, export में, masters में क्लिक करना है इस screen में आपको select करना है कि आप कौन से masters export करना चाहते हैं अगर अब sure नहीं है तो सारे masters को select करना ही समझदारी है select करने के बाद export बटन पर click करने पर ये screen आपके सामने आजाती है जिसमें जिस उस file को किस location में किस नाम से save करना है वो आप यहां पर set कर सकते हैं file name और location set करने के लिए आपको एक छोट इसी tip है कि file का नाम छोटा रखे और किसी folder में save नहीं करते हुए directly किसी drive में save करें यह compulsory नहीं है पर इसका एक फाइदा है जो हम बाद में जानेंगे नाम और location select करने के बाद आप save बटन पर click करने पर treatment automatically उस location पर उस नाम से एक file जनरेट करेगा जिसमें आपके select कि यह सारे masters export हो जाएंगे very good एक काम तो हो गया अब next हम वो watcher select करेंगे जो हम tally में export करना चाहते हैं इसके लिए company में export में transaction के उपर click करना है तो यह screen आपके सामने आ जाती है जिसमें right side में tally integration के लिए tips and instructions देए गए हैं जिसे follow करके आप बड़ी आसानी से vouchers export कर सकते हैं left side पे vouchers filter करने के लिए options देए गए हैं vouchers to be exported section में वो सारे voucher types available हैं जो tally में export कर सकते हैं जिसे की payment, receipt, contra, वगेरा वगेरा इसमें से अब जो vouchers export करना चाते हैं वो आप कर सकते हैं अगर अब सारे vouchers export करना चाते हैं तो select all button पर click करने पर सारे vouchers select हो जाएंगे criteria section में date duration select करने का option है जिसे आप select कर सकते हैं कि कौन से duration में बने vouchers को आप export करना चाते हैं और criteria में और एक option दिया गया है exclude vouchers being exported का जिस पर टिक करने पर freightman automatically वो सारे vouchers exclude करेगा जो already export कर चुके हैं सारे option सेट हो जाने के बाद populate button पे click करना है जिससे freightman आपकी criteria के according सारे vouchers filter करेगा और आपके सामने यह screen आ जाएगी अगर populate button click करने के बाद आप वापस से पहले वाले screen में लोटना चाते हैं तो back button पर click कर सकते हैं इस screen में आपको वो vouchers select करने हैं जो आप टैली में export करना चाते हैं अगर आप सारे ही vouchers export करना चाते हैं तो select all button पर click करने पर सारे vouchers select हो जाएंगे voucher selection हो जाने पर आपको export बटन पर click करना है तो यह screen आपके सामने आ जाती हैं जिस में file को किस location और किस नाम से save करना है वो आप यहां पर set कर सकते हैं जिससे मैंने पहले यह बताया था कि file के नाम चोटा रखे और किसी folder में save नहीं करते हुए directly किसी drive में save करें यह compulsory नहीं है पर इसका एक फायदा है वो हम बाद में जानेंगे वो हो congratulations फ्रेटमेंट में हमारा काम finish हो गया अब जो करना है वो tally में करना है so now we will move on to tally for the import operation क्या जी हाँ मैं तो पहले ही कहा था कि बहुत simple है अब आप भी मान गए ना पहले ओपन करके select company पर क्लिक केजिए और वो company select केजिए जिसमें के हम फ्रेटमेंट से एक्सपोर्ट किया गया डेटा इंपोर्ट करना चाहते हैं company select हो जाने के बाद आप इंपोर्ट ऑफ डेटा में जाए और master select केजिए यहाँ आपको बता दूँ कि फ्रेटमेंट से चाहे तो आप पहले masters export करें या transactions कोई परक नहीं परता पर tally में इंपोर्ट करते वक्त पहले आपको masters इंपोर्ट करने है और उसके बाद यह transactions इंपोर्ट करने है masters पर select क्लिक करने पर आपके सामने यह screen आजाएगी जिसमें आपको import file name में जो master file हमने फ्रेटमेंट से export करी थी उस file का नम पुरे पात के साथ mention करना है file name के पिचे .exe में लिखना मत बूलेगा अगर याद हो तो फ्रेटमेंट से export करते वक्त हमने बताया था कि file का नाम छोटा रखिये और किसी folder में save नहीं करते हुए directly किसी drive में save करें याद आया हो इसलिए कि tally में आपको file का नाम और इसका पात manually type करना पड़ेगा अगर आप उसमें गलती करते हैं तो data input नहीं होगा है अगर file का नाम छोटा हुआ और directly किसी drive में store किया गया है तो हमें बहुत ही छोटा path type करना पड़ेगा जिसमें गलती होने की chances कम रहेंगे है की नहीं file का नाम और path mention करने पर आपको treatment of entries already existing section में तीन options में से आपके ज़रूत के हिसाब से कोई एक option select करना है अगर आप नहीं जानते कि कौन सा option select करना चाहिए तो better है आप ignore duplicate option select करें option select हो जाने पर enter की press करना है जिससे tally import operation शुरू कर देगा जिसका खत्म होने पर वो सारी masters जो हमने fragments export करें थी वो tally में import हो जाएंगे next हमें same procedure vouchers के लिए करना है vouchers उसके लिए हमें import of data में vouchers को select करना है vouchers पर click करने पर आपके सामने ये screen आजाएगे जिसमें जो transaction file हमने fragments export करें थी उस file को नाम पूरे path के साथ mention करना है और यहां भी file name के feature dot action में लिखना मत दूएगा import file name mention करने के बाद enter key press करना है जिससे tally import operation शुरू कर देगा जिसके खतम होने पर वो सारे transactions जो हमने fragments export करी थी वो tally में import हो जाएगे थी बस हो गया और सिर्फ इतना एक ही काम बचा है वो है यह चेक करने की import operation प्रोसेस करने में tally को कोई प्रॉब्लम आई थी या नहीं आपको tally shortcut में right click करके open file location करने पर tally folder open हो जाएगा जिसमें tally.imp file को notepad में open करना है और tally import operation में मिली success या failure कर reporting इसी file में तर्टा है और जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे masters और transactions इंपर करने के लिए दोनों ही operation successfully process हुए अब ये और बाकी सारे वीडियो कैसे लगे हैं उसके लिए हमें feedback दे सकते हैं Thank you friends for watching and learning from this beautiful video tutorials from extreme solutions Thank you so much friends